हेलो दोस्तों, फाइनली ऑटो न्यूज़ की तरफ से कुछ अपडेट निकल के सामने आ रहे हैं, जिसमें कुछ न्यू बाइक आपको लॉन्च होते हुए दिखने वाली है। तो चलिए उसके बारे में मैं आप लोगों को बता देता हूं, क्योंकि अगर मेरे पास जो अपडेट है वो आपको भी पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं हीरो की तरफ से अपडेट आ रहा है, जिसमें तीन न्यू बाइक लॉन्च होने वाली है। ऑफिशियल लॉन्च डेट भी आउट हो चुका है। सबसे पहले मैं बता दूँ, हीरो की एक्सपल्स 200 आने वाली है, जो कि अब ज़्यादा पावर में आपको देखने को मिलने वाली है, जिसमें आपको फोर वेल्व वाला इंजन देखने को मिलेगा। अभी जो आप देख रहे हैं करेंट का एक्सपल्स 200, उसमें आपको टू वेल्व वाला इंजन देखने को मिलता है, बट जो न्यू एक्सपल्स 200 आ रही है उसमें आपको फोर वेल्व वाला इंजन देखने को मिलेगा। साथ ही हीरो की ये और एक न्यू स्कूटर आ रही है, जिसका नाम है प्लेजर प्लस एक्सटेक 110 सीसी की ये होने वाली है। इसमें एक्सटेक जो ग्लैमर एक्सटेक 125 सीसी की है उस टाइप का ही आपको इसमें फीचर देखने को मिलेगा, फुल्ली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल और बाकी जो भी फीचर है वो आपको ग्लैमर टाइप का ही देखने को मिलेगा। हालांकि ये जो है 110 सीसी की स्कूटर होने वाली है और इसमें एक्सटेक टेक्नोलॉजी वाला सारा कुछ आपको यूज होता हुआ दिख जाएगा। थर्ड है हीरो की तरफ से ये इसमें एक्सट्रीम 160R आ रही है, जो कि ब्लैक कलर में होने वाली है। इसमें और कोई चेंज आपको देखने को नहीं मिलेगा, सिर्फ इसमें ब्लैक कलर को ही लॉन्च किया जाने वाला है। और ये जो मैंने तीनों बाइक और स्कूटर के बारे में इसमें बताया है, इनका ऑफिशियल लॉन्च डेट आउट हो चुका है। ये जो लॉन्च होने वाली है तीनों, ये 6 अक्टूबर 2021 को लॉन्च होने वाली है, मतलब अभी नेक्स्ट वीक में ये आपको लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। नेक्स्ट पॉइंट के बारे में बात करें तो KTM की तरफ से निकल के आ रहा है। KTM की जो न्यू RC सीरीज़ की लॉन्च हुई है, जो KTM की RC 125, RC 200 और RC 390, ये भी लॉन्च होने वाली है जल्दी इंडियन मार्केट में। मान के चलिए कि ये भी नेक्स्ट वीक तक लॉन्च होते हुए दिख जाएगी, बट इसका ऑफिशियल अपडेट नहीं आया है कि कब लॉन्च होगा, मतलब डेट आउट नहीं हुआ, बट ऑफिशियल जो है लिंक दे दिया गया है कि ये इंडियन मार्केट में भी लॉन्च होने वाली है। जैसा कि मैंने बताया था कि ये सितंबर के एंड तक लॉन्च होगी, बट ये लॉन्च नहीं हुई, यहाँ पे अपडेट आना स्टार्ट हो गया है। तो अब ये आपको नेक्स्ट मंथ अक्टूबर तक लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। फेस्टिवल से पहले ये सारी चीज़ें आपको लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। थर्ड जो अपडेट निकल कर आ रहा है कि अल्ट्रा वायलेट का प्रोडक्शन जो मॉडल है वो स्टार्ट हो चुका है। आज इन्होंने एक वीडियो शेयर करके बताया है और साल में ये दस हज़ार यूनिट तैयार करने वाले हैं। और जो लास्ट अपडेट के बारे में बात करें कि कावासाकी की जेड नाइन हंड्रेड लॉन्च हो चुकी है, बट यहाँ पे और आपको एक मैं बता दूँ कि कावासाकी की और भी कुछ बाइकें आपको अक्टूबर में लॉन्च होते होते हुए दिख जाएगी। जैसे कुछ टाइम पहले कावासाकी की डब्ल्यू वन सेवन फाइव को भी टेस्टिंग के दौरान देखा गया था, तो ये आपको अक्टूबर के एंड तक लॉन्च होते हुए दिख जाएगी। साथ ही और एक एक्स्ट्रा अपडेट के बारे में बात करें तो जो कावासाकी का यूएसए में है, वहाँ पे आपको 5 अक्टूबर के दिन यहाँ पे 5 न्यू मॉडल बाइक लॉन्च होने वाली है कावासाकी की तरफ से। अब देखना ये होगा कि इसमें कौन सा नया मॉडल आ रहा है और कौन सा पुराने मॉडल में ही अपग्रेडेड वर्जन को लॉन्च किया जाने वाला है। बाद में इसमें नवंबर में भी और भी 3 न्यू बाइक आने वाली है यूएसए में, तो ये भी देखना होगा कि यूएसए में लॉन्च कौन-कौन सी हो रही है न्यू मॉडल और इंडिया में कब तक ये आने वाली है। तो फिलहाल आज के टाइम जो अभी इवनिंग में जो अपडेट आया था उसके बारे में मैंने आप लोगों को अपडेट कर दिया है। आगे कुछ भी अपडेट आता है तो मैं आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं किसी और नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए RIDE WITH BIKE.